गुरुदेव और माँ गायत्री के चरण में कोटि कोटि नमन करते हुए, गुरुदेव को साक्षी मानते हुए आज हम जानेंगे क्या हम उतने ही हैं जितना कि हमारा स्थूल शरीर। प्रथम विश्व युद्ध के समय डॉन और बॉब नामक दो अमेरिकी सैनिक युद्ध के एक मोर्चे पर एक साथ घायल हो गए। वे दोनों गहरे मित्र भी थे। डॉन तो तुरंत मर गया, किंतु बॉब उपचार से ठीक हो गया। पर स्वस्थ होने पर बॉब के स्वभाव में भारी परिवर्तन देखा गया। वह अपने मित्र डॉन जैसा व्यवहार करने लगा, स्वयं को डॉन कहता था। युद्ध समाप्त होने पर वह घर के लिए रवाना हुआ, किंतु अपने घर न जाकर डॉन के घर जा पहुंचा। वहां डॉन के माता-पिता से मिलकर उतना ही प्रसन्न हुआ जैसे डॉन होता था। आचरण और व्यवहार में डॉन से पूर्ण समानता होने पर भी बॉब का शरीर तो पूर्ववत ही था। डॉन के माता-पिता ने बॉब को अपना पुत्र मानने से इनकार कर दिया। इस पर बॉब रूपी डॉन को विशेष दुख हुआ। उसने डॉन के माता-पिता को अतीत से संबंधित ऐसी-ऐसी प्रामाणिक घटनाएं बताईं जो उन्हीं से संबंधित थीं। उस पर उनको विश्वास हो गया कि रूप की भिन्नता होते हुए भी उसके सारे क्रियाकलाप डॉन जैसे हैं तथा डॉन की आत्मा बॉब के शरीर में प्रविष्ट हो गई है। ये घटना विज्ञान के लिए एक चुनौती जैसी है। इसी तरह की एक घटना स्पेन में भी देखने में आई। स्पेन में भी आश्चर्यजनक घटना हुई। दो लड़कियां एक बस में जा रही थीं। इनमें से एक का नाम हाला तथा दूसरी का नाम मितगोल था। बस रास्ते में ही दुर्घटनाग्रस्त हो गई। मितगोल दुर्घटना में पिसकर मर गई। हाला को चोट तो नहीं लगी, किंतु भय के कारण बेहोश हो गई। कुछ समय बाद उसे होश आया। दुर्घटना की सूचना दोनों लड़कियों के अभिभावकों को मिली। अपनी बच्चियों को देखने दोनों दुर्घटना स्थल पर पहुंचे। हालांकि पिता उसकी ओर बढ़े तथा उसका नाम लेकर पुकारा, पर आश्चर्य, वह बोल उठी, मैं हाला नहीं मितगोल हूँ। ये कहकर वह मितगोल के पिता की ओर बढ़ी। अभिभावकों ने उसे स्मृति भ्रंश समझकर उसे दर्पण दिखाया, जिससे दर्पण देखकर भ्रम दूर हो सके। परंतु दर्पण देखकर वह बोली, मितगोल, हमारा रूप कैसे बदल गया? हालांकि पिता किसान थे, वह अधिक पढ़ लिख नहीं पाई थी। मितगोल के पिता प्राचार्य थे। मितगोल कॉलेज में पढ़ती थी तथा विभिन्न विषयों की जानकार थी।
हाला के पिता समझा बुझाकर लड़की को अपने साथ ले गए। वह इस विद्यालय में पढ़ने गई जहां पहले हाला पढ़ती थी, किंतु वहां उसके व्यवहार में पूरी तरह परिवर्तन देखा गया। एक दिन वह उस विद्यालय में जा पहुंची जहां मितगोल पढ़ती थी। वहां छात्रों को संबोधित करते हुए स्पिनोजा के तत्व ज्ञान पर भाषण दिया। ऐसे अनेकों प्रमाणों से प्राचार्य महोदय को ये विश्वास हो चला कि हाला का शरीर होते हुए भी उसमें मितगोल की आत्मा है। जो भी प्रयोग परीक्षण हुए उनसे ये बात सिद्ध हुई। विश्व विख्यात चित्रकार गोया की आत्मा अमेरिका की एक विधवा हैनरोड के भीतर प्रविष्ट हो गई थी। ये घटना अमेरिका में प्रसिद्ध है। नए शरीर में गोया ने ग्वालन नामक एक सुंदर कलाकृति का निर्माण किया। विधवा हैनरोड ने अपने जीवन काल में कभी चित्र नहीं बनाया था। अमेरिकी विशेषज्ञों को विधवा के व्यवहार में गोया की आत्मा झांकती दिखाई दी। घटना 7 नवंबर 1918 की है, जब पहला विश्व युद्ध चल रहा था। एक फ्रांसीसी लड़का ट्रेड, जिसके पिता फ्रांस के मोर्चे पर लड़ रहे थे, खेलते खेलते एकदम चिल्लाया, मेरा दम घुट रहा है। वे एक तंग कोठरी में बंद हो गए थे और उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। घर के लोग कुछ भी समझ नहीं पाए। टेड इतना कहकर बेहोश हो गया। कुछ देर बाद बेहोश रहने के बाद उसे जब होश आया और वह बोला, अब वे ठीक हो जाएंगे। घर के लोगों ने टेड के बेहोश होने से पूर्व कहे गए शब्दों, होश आने पर कहे शब्दों से इतना ही अंदाज लगाया कि ट्रेड ने अपने पिता के संबंध में कोई बुरा सपना देखा था। बात जहां की तहां समाप्त हो गई। प्रथम विश्व युद्ध जब समाप्त हुआ और टेड के पिता जब घर लौटे तो स्वजनों को उस दिन की घटना याद आई, जब टेड के पिता ने बताया कि 7 नवंबर को मैं मरते मरते बचा। पूछा गया कि क्या बात हुई थी तो उन्होंने बताया कि मैं उस दिन एक गैस चैम्बर में फंस गया था जिसमें मेरा दम घुटने लगा था। मुझे दिखाई देना भी बंद हो गया था। तभी मैंने देखा कि टेड जैसा एक लड़का उस युद्ध की विभीषिका में ना जाने कहाँ से आ पहुंचा और उस चैम्बर का मुंह खोलकर मुझे हाथ पकड़कर बाहर खींचा। उसने चैम्बर का मुंह खोलकर मुझे हाथ पकड़कर बाहर खींच लिया। तभी मेरी यूनिट के सैनिकों की दृष्टि मुझ पर पड़ी और उन्होंने मुझे अस्पताल पहुंचाया। ये विवरण सुनकर ही घर वालों को उस दिन टेड के चीखने, बेहोश होने तथा होश में आने पर आश्वस्त ढंग से बात करने की घटना याद आई। इटली के एक पादरी अल्फोंसेंस लिगार्डी के साथ 21 सितंबर 1974 को ऐसी घटना घटी।
उस दिन वे ऐसी गहरी नींद में सोए कि जगाने की बहुत कोशिशें करने के बाद भी ना जगाए जा सके। ये भ्रम हुआ कि कहीं वे मर तो नहीं गए। इस भ्रम की परीक्षा के लिए उनकी जांच की गई तो पता चला कि वे पूरी तरह से जीवित हैं। कई घंटों तक वे इसी स्थिति में रहे। उन्हें जब होश आया तो देखा कि आसपास लगभग सभी साथी सहयोगी खड़े हुए थे। उन्होंने अपने साथियों से कहा, मैं आपको एक बहुत ही दुखद समाचार सुना रहा हूँ कि हमारे पूजनीय पोप का अभी अभी देहांत हो गया है। साथियों ने कहा, आप तो कई घंटों से अचेत थे, आपको कैसे मालूम हुआ? लिगार्डी ने कहा, मैं इस देह को छोड़कर रोम गया हुआ था और अभी अभी वहां से लौटा हूं। उनके साथियों ने समझाया कि वे कोई सपना देखकर उठे हैं और अपने सपने में ही उन्होंने पोप की मृत्यु देखी होगी। चार दिन बाद ही ये खबर लगी कि पोप का देहांत हो गया है और वह उसी समय हुआ जबकि लिगार्डी अचेत थे, तो उनके मित्र साथी चकित रह गए। एक स्थान पर रहते हुए भी मनुष्य अपनी आत्मा की शक्ति द्वारा दूरवर्ती क्षेत्रों में संदेश पहुंचा सकता है। उपरोक्त घटना में जाने अनजाने sukshma sharir ही सक्रिय रहा है। यदि sukshma sharir की शक्ति को जागृत कर लिया जाए तो उसे जब चाहे तब मन चाहे कर्तव्य किए जा सकते हैं। 1924 में अल्जीरिया में कैप्टन दुबो के साथ ऐसी ही घटना घटी जिसमें sukshma sharir के अस्तित्व और उसकी शक्तिमत्ता का प्रमाण मिला। कैप्टन दुबो जल अल्जीरिया के एक छोटे से गांव से कुछ रोगियों को देखकर लौट रहे थे। गांव का मुखिया अब्दुल उन्हें धन्यवाद देने के लिए उनके साथ साथ आया। बातों ही बातों में अब्दुल ने कैप्टन से sukshma sharir के अनेक चमत्कारों का उल्लेख कर दिया। दुबो ने अब्दुल की बातों में कोई रुचि नहीं दिखाई और उल्टे इसे गपबाजी कहा। इस पर अब्दुल ने कहा कि मैं इसे प्रमाणित कर सकता हूँ। कैप्टन ने जब उसकी ये बात सुनकर भी अविश्वास से सिर हिलाया तो अब्दुल कुछ देर के लिए ध्यानस्थ हुआ और फिर आंखें खोलकर बोला, आप अपने पीछे मुड़कर देखिए। जैसे ही उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो उन्होंने दीवार पर एक ऐसी कलाकृति टंगी पाई जो उन्हें बहुत प्रिय थी और उस समय वहां से हजारों मील दूर पेरिस में उनके घर पर थी। उसी दिन कैप्टन दुबो के पिता पियरे ने पेरिस की पुलिस में रिपोर्ट लिखवाई कि उनके घर से 10 लाख रुपए मूल्य की अद्वितीय कलाकृति चोरी चली गई है। पुलिस कमिश्नर पियरे के अच्छे मित्र थे। उन्होंने शिकायत मिलते ही अपने सर्वश्रेष्ठ गुप्तचर कलाकृति की खोज में लगा दिए। कई दिन तक लगातार खोज चली पर कलाकृति की कोई खोज न मिल सकी। जिस कमरे में कलाकृति टंगी थी उसमें किसी ने जबरन प्रवेश करने या उंगली के निशान भी नहीं मिले थे।
पियरे ने इस कलाकृति की चोरी की खबर अपने पुत्र को भी दी। तब सारी बात जानकर कैप्टन दुबो, पुलिस कमिश्नर और अन्य अधिकारियों को भी बड़ा आश्चर्य हुआ। इन सारी घटनाओं का विश्लेषण यदि किया जाए तो उससे प्रेरणाएं, दिशाएं तथा मंतव्य अनेक प्रकार से निकाले जा सकते हैं, परंतु इन सब का निष्कर्ष एक ही निकलता है, वह है स्थूल शरीर से परे मनुष्य का एक और भिन्न अस्तित्व स्थूल शरीर की इकाई है। प्रोटोप्लाजा इस सूक्ष्म शरीर की इकाई क्या है, ये अन्वेषण का विषय है, किंतु ये तथ्य निर्विवाद है कि शरीर में एक और शरीर जिसे भारतीय तत्व दर्शन sukshma sharir कहते हैं निवास करता है। ये सूक्ष्म स्थूल से कहीं अधिक समर्थ और चमत्कारी है। सच तो ये है कि स्थूल शरीर के सारे क्रियाकलाप उसी के द्वारा संचालित होते हैं। उसके दुकान बंद करते ही स्थूल शरीर की तिजारत हमेशा के लिए बंद हो जाती है। ये sukshma sharir जिस प्राण स्फुलिंग के समुच्चय से बना है, यानी प्राण के साथ जो मिलकर बना है ये sukshma sharir, वह अपने आप में अनंत शक्तियों के स्रोत समाहित किए हुए हैं। इसलिए शरीर paanch pranों को पांच देवता कहते हैं। ये एक देवता की सहायता मनुष्य को अगर अमर बना देती है तो यदि कोई इन पांच देवों को सिद्ध कर ले तो वह कितना समर्थ हो सकता है, उसे प्रसुप्त घटनाओं से अनुभव भर किया जा सकता है, उसका पूरी तरह अनुमान लगा सकना कठिन है। तो ये है हमारे sukshma sharirkisamarthya। जो हम स्थूल शरीर देखते हैं, हमारा शरीर उतना ही नहीं है, उससे भी आगे हमारा है sukshma sharir। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें mantra siddhi.